तो wealthsky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और फाइनली बिग अनाउंसमेंट है यहाँ पे, और काफ़ी लोगों को बहुत दिन से, मतलब काफ़ी दिनों से इंतज़ार था कि कोई चैनल बनाया जाए जिस पे कि मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन पास आउट कर सकूँ, मार्केट के सेटअप्स पास आउट कर सकूँ। तो फाइनली यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप लाइव कर दिया गया है आज। आप डिस्क्रिप्शन में जाके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। आगे इस ग्रुप के बारे में मैं और भी डिटेल्स आपको बताऊंगा। तो चलते हैं जल्दी से यहाँ पे वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। ये दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश करेंगे। बट उससे पहले बात कर लेते हैं टेलीग्राम ग्रुप की। देखिए दोस्तों, काफ़ी दिन से काफ़ी ज़्यादा लोग डिमांड कर रहे थे कि सर एक ग्रुप, एक चैनल बनाया जाए जिस पे कि आपको जो भी सूटेबल इन्फॉर्मेशन आपके पास होती है रिगार्डिंग द मार्केट, रिगार्डिंग कोई कॉल हो गई, रिगार्डिंग जैकपॉट कॉल्स हो गई, तो ईजिली हमें वहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल सकती है। तो आप एक चैनल बना दीजिए जहाँ पे ईजिली हमें वो इन्फॉर्मेशन मिल सके। कुछ दिन से जब मैंने ये रिगार्डिंग जब लोगों को मैंने जैकपॉट कॉल्स देना स्टार्ट किया था, बेसिकली पिछले तीन चार बार वो जैकपॉट कॉल्स दी गई हैं, उसमें काफ़ी लोगों को क्या दिक्कत आई थी कि उनके पास प्रॉपरली इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती थी, वो लेट हो जाते थे। जैसे कि मान लीजिए कॉल मैंने आज दी, उनको कल शाम को इन्फॉर्मेशन मिल रही है, वो कल शाम को वीडियो देख रहे हैं, फिर उनकी लेट एंट्री होती थी, जिसकी वजह से क्या होता था कि कभी-कभार उनका जो एंट्री पॉइंट होता था वो निकल जाता था या फिर उनकी एंट्री हायर पॉइंट पे हो जाती थी, तब तक प्रॉफिट चला जाता था। तो ये जो लैक ऑफ टाइमिंग था, एक कह सकते हैं लैक ऑफ इंफॉर्मेशन था, वो उसमें जो टाइमिंग का मिसमैच आ रहा था वो काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक हो रहा था, क्योंकि फिर अगर कोई इन्फॉर्मेशन टाइम से ना मिले तो फिर वो इन्फॉर्मेशन किसी काम की नहीं होती। इसीलिए मैंने यहाँ पे ग्रुप क्रिएट किया है, चैनल क्रिएट किया है टेलीग्राम में। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ये दिख जाएगा। अभी यहाँ पे कोई भी अपडेट नहीं है, मैंने ये बिल्कुल रिसेंटली अभी एक घंटे पहले बनाया है, इसमें कोई भी इंफॉर्मेशन अपडेट नहीं है। बट मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर वहाँ से नहीं ना ज्वाइन करना है, आप डायरेक्टली जाके टेलीग्राम में सर्च कर लीजिए wealthsky, आपको क्लियरली यहाँ पे वन सब्सक्राइबर का आपको एक चैनल दिखाई देगा और अपना लोगो है यहाँ पे ऑरेंज कलर का, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। आगे आने वाले दिनों में इसमें बहुत सी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। किस टाइप की इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो भी मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ। यहाँ पे देखो जैकपॉट कॉल्स की इन्फॉर्मेशन अब आपको यहाँ पे भी मिलेगी, यूट्यूब पे मिलती थी लेकिन सबसे पहले यहाँ पे आपको मिलेगी।
फ्री इंट्राडे कॉल्स जो भी सूटेबल हो सकती है मार्केट में, वो अगर मेरे को लगेगा जिस कॉल की प्रोबेबिलिटी 80 परसेंट से ज़्यादा होगी टारगेट हिट की, वो मैं आपको यहाँ पे शेयर करूँगा। फिर प्लस साथ ही साथ में पेड इंट्राडे कॉल भी यहाँ पे मैं आपको शेयर करूँगा, जो कि सिर्फ इंट्राडे के बेसिस पे होंगी, एक मिनिमम अमाउंट के हिसाब से आप उनको भी ले सकते हैं। मार्केट सेटअप्स कोई भी अगर मेरे को समझ में आता है जो आगे आने वाले दिनों में अच्छा रिटर्न बना के दे सकता है, वो सेटअप्स मैं आपको यहाँ पे शेयर करूँगा। और जो भी इंफॉर्मेशन आपके काम की हो सकती है regarding the market, global market, trend change, trend कैसा चल रहा है, किस सेटअप पे आपको काम करना चाहिए, वो भी मैं आपको इस पे टाइम टू टाइम शेयर करता रहूँगा। जिन लोगों ने हमारे wealth sky के कोई भी कोर्स यानी इंट्राडे स्टॉक्स का, इंट्राडे इंडेक्स ट्रेडिंग का, Option selling का कोर्स ले रखा है, उन लोगों को डेफिनेटली इस ग्रुप को ज्वाइन करना चाहिए, क्योंकि आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि इस ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको टाइम टू टाइम जो भी मेरी तरफ से हेल्प बन सकती है वो मैं आपको प्रोवाइड कर सकूँ। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे मार्केट सेटअप की और कल का मार्केट कैसा रह सकता है। देखो, कल मैंने एक वीडियो डाला था कि बे अलर्ट करके मैंने वीडियो डाला था, उसमें मैंने बताया था आपको कि there will be the chances कि मार्केट में एक बड़ी सेलिंग हो सकती है। तो उसमें यहाँ पे अगर देखा जाए, जैसे कि ये कैंडल में आपको दिख रहा था, ये कैंडल दिख रही थी आपको, ये कैंडल दिख रही थी, जब भी मार्केट में यूफोरिया बनता है तो एक बड़ी कैंडल की सेलिंग के चांसेस बन जाते हैं। अगर आज के ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से देखें nifty को, तो, तो देखो nifty ने जो हाई बनाया सुबह सुबह तेरह हज़ार चार सौ चौंतीस का हाई बनाया, उसके बाद इसने जो लो बनाया था वो आपका तेरह हज़ार तीन सौ चौदह का बनाया और करीब करीब यहाँ पे तेरह हज़ार तीन सौ नब्बे की क्लोजिंग आ गई है। लेकिन आज एक इम्पॉर्टेंट चीज़ हुई है, वो आप फोकस करिए। देखो अभी तक क्या हो रहा था, मार्केट ने जिस लेवल को पार कर ले रहा था उसके ऊपर क्लोजिंग दे देता था, लेकिन आज मार्केट ने तेरह चार सौ पर पार किया लेकिन उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पाया। इसका मतलब क्या हो रहा है कि तेरह चार सौ पे क्या है, कॉल राइटर एग्रेसिवली राइट कर रहे हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ अगर देखी जाए यहाँ पे कल के ट्रेडिंग सेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होगा, देखो अभी क्या हो रहा है मार्केट में, यहाँ से हम काउंट करके देखते हैं। देखो ये बड़ी गिरावट आई थी, क्लोजिंग आई हमारी कितनी बारह हज़ार आठ सौ साठ के आसपास। अगले दिन हमने उछाल देखा, क्लोजिंग आई हमारी कहाँ पे, करीब करीब आपकी वन टू नाइन एट एट पे। फिर हमने एक रेड कैंडल देखी, क्लोजिंग आई हमारी वन टू नाइन सिक्स एट पे। अब इसके बाद ट्रेंड बनाया, आप देखो क्लोजिंग देखो, मार्केट ने अपनी प्रीवियस क्लोजिंग के नीचे कोई क्लोजिंग नहीं दी थी। यहाँ पे नाइन सिक्स एट पे आई क्लोजिंग, यहाँ पे आपकी तेरह हज़ार एक सौ दस पे क्लोजिंग आई। फिर अगले दिन जो आपकी क्लोजिंग आई वो तेरह हज़ार एक सौ पंद्रह के आसपास आई। फिर अगले दिन जो क्लोजिंग आई वो तेरह हज़ार एक सौ पैंतीस पे आई। फिर अगले दिन क्लोजिंग आई वो आपकी कहाँ आई, तेरह हज़ार दो सौ बासठ पे क्लोजिंग आई। फिर अगले दिन क्लोजिंग कहाँ आई आपकी थ्री फिफ्टी एट पे। और फिर आज की जो क्लोजिंग आई है वो कहाँ पे आई है आपकी थ्री एट्टी नाइन के आसपास की।
इन पूरे ट्रेंडिंग डे में जो ये पाँच से छः दिन गए हैं, इसमें मार्केट ने अपने प्रीवियस डे लो को टच भी नहीं किया है, ठीक है। तो कल का सेशन एक इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि आज मार्केट ने एक प्योरली कंसोलिडेशन किया था और अगर एक ट्रेंड को डिसाइड किया जाए पिछले कुछ दिनों में अगर देखा जाए तो ये आपको गिरावट देखने को मिल रही है। ये एक्सपायरी से पहले की गिरावट थी। अगले अगर हम बात करें तीन तारीख को तो यहाँ पे भी एक एक्सपायरी के एक दिन पहले की गिरावट थी, ठीक है। कहीं ना कहीं यहाँ पे कल और परसों में इन दो ट्रेडिंग सेशन, कल का ट्रेडिंग सेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। कल के ट्रेडिंग सेशन में आपको अगर मार्केट गैप अप खुलता हुआ दिखाई देता है तो देयर will be chances कि कल एक सेलिंग आ सकती है, एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। कहाँ तक आ सकती है? अगर हम आज के लो को तोड़ के नीचे जाते हैं तो फिर कहीं ना कहीं आपको तेरह हज़ार दो सौ तक या फिर इस लेवल तक मार्केट गिरता हुआ दिखाई दे सकता है, जो कि तेरह हज़ार एक सौ पचास का है, ठीक है। तो आपको कल थोड़ा सा ध्यान से काम करना है। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप शॉर्ट कर दीजिए, लेकिन थोड़ा सा फोकस होकर काम करिएगा, हो सकता है आपको शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिल जाए। बाकी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, अगर मेरी तरफ से कुछ लगेगा वहाँ पे मार्केट का सेटअप ऐसा बनेगा तो मैं अपडेट करने की कोशिश करूँगा। अगर Bank Nifty की बात करें तो देखो Bank Nifty ने क्या किया है, दो दिन से Bank Nifty एक रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है। आपको दिख रहा है कल का ट्रेडिंग सेशन ने भी हाई जो बनाया था करीब तीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास का हाई बना था, लो बना था हमारा तीस हज़ार का। आज के ट्रेडिंग सेशन में भी Bank Nifty ने तीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास रेजिस्टेंस लिया है। अब इस चैनल के अंदर कामकाज कर रहा है, इस चैनल का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन ही इंपॉर्टेंट रहेगा Bank Nifty के लिए। अगर ब्रेकआउट आता है तो दो सौ से तीन सौ पॉइंट के ऊपर की तेजी हो सकती है और ब्रेकडाउन आता है तो नीचे आपको पाँच सौ पॉइंट की गिरावट देखने को मिल सकती है। क्योंकि मार्केट क्या कर रहा है अब, अब मार्केट थोड़ा सा कह सकते हैं कि Bank Nifty भी बहुत ज़्यादा रेंज बना रहा है। अब पहले Bank Nifty बहुत स्ट्रांगली चलता था, अब उतने स्ट्रांगली नहीं चल रहा है। अब देखो छोटी छोटी कैंडल बनाने में लगा हुआ है, तो कहीं ना कहीं Bank Nifty भी ऊपर के लेवल पे थकता हुआ दिखाई दे रहा है। तेजी करने वालों की अब हिम्मत नहीं हो रही है कि और तेजी कैसे करी जाए, क्योंकि आप देखो आज का लो आपका तीस हज़ार के आसपास का था, तीस तीन सौ पॉइंट में पूरा दिन इंडेक्स ने निकाल दिया, जबकि Bank Nifty हज़ार पॉइंट इंटरडे के ऊपर नीचे के मूव दे देता था, और जिसमें कि आपको अगर बारह बजे के बाद देखने को मिले तो करीब करीब सौ पॉइंट के अंदर ही निकाल दिया था। तो आप कल के लिए थोड़ा सा फोकस होकर काम करिएगा, हो सकता है ऊपर से सेलिंग आ जाए, क्योंकि परसों एक्सपायरी है, परसों एक्सपायरी है और नॉर्मली एक्सपायरी से पहले क्या होता है, जो कॉल्स के प्रीमियम, देखो मार्केट ऊपर शूटअप हुआ तो कॉल्स के प्रीमियम बढ़ गए, पुट के प्रीमियम घट गए। अब क्या होगा, मार्केट को ऊपर से नीचे लाने की कोशिश की जाएगी, जो कि कॉल राइटर्स ऊपर करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि कॉल्स के प्रीमियम अभी भी ज़्यादा है। वही चीज़ मैं आपको कल बताने की कोशिश कर रहा था कि मार्केट या तो साइडवेज जा सकता है या गिर सकता है, क्योंकि कॉल्स के प्रीमियम ज़्यादा हैं। भाई मेरे को तेरह जो मैं कल आपको बता रहा था, देखो अगर यहाँ पे ऑप्शन चेंज में हम समझने की कोशिश करें तेरह तीन सौ की कॉल आपको एक सौ बीस रुपये पे मिल रही है। अब देखो तेरह चार सौ की कॉल आपको सिक्सटी पे मिल रही है, समझ रहे हैं, जबकि मार्केट तेरह चार सौ के ऊपर बंद भी नहीं हुआ है। तो ये तेरह चार सौ की कॉल सेल करने में यहाँ पे अभी बेनिफिट है, क्योंकि तेरह पाँच सौ अगर बैंक आप तेरह पाँच सौ के स्टॉप लॉस से इस कॉल को सेल कर सकते हो। क्यों कर सकते हो? क्योंकि तेरह पाँच सौ के ऊपर अगर बैंक अगर nifty एक्सपायर होगा तो आपका चालीस पॉइंट का लॉस है, और अगर तेरह चार सौ के नीचे एक्सपायर हो गया साठ पॉइंट आपको मिल रहे हैं क्लियरली। और तेरह चार सौ पे आपको क्लियरली यहाँ पे दिख भी रहा है कि एक तेरह चार सौ के ऊपर कितना एग्रेसिवली कॉल राइटिंग हो रखी है। देखो तेरह चार सौ छब्बीस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, तेरह चार सौ पचास पे भी आपका करीब twelve lakh ninety three thousand का ओपन इंटरेस्ट खड़ा है, तेरह पाँच सौ पे तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है यहाँ पे, और तेरह छः सौ पे भी आपको करीब थर्टी थ्री लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। तेरह चार सौ की पुट की बात करते हैं तो यहाँ पे देखो चौदह लाख अस्सी हज़ार का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, जो कि आज के दिन ऐड हुआ है अगर देखा जाए, क्योंकि nine lakh seventy seven thousand का ओपन इंटरेस्ट आज के दिन में ऐड हुआ है। नीचे आपका तेरह तीन सौ इंपॉर्टेंट लेवल होगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको करीब करीब thirty two lakh sixty thousand का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। तेरह तीन सौ टूटेगा तो आपको एक अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती है मार्केट में सौ से डेढ़ सौ पॉइंट की। इस चीज़ पे आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि आज जैसा कि मैंने बताया ना, आज का लो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा मार्केट के लिए, क्योंकि अभी तक मार्केट ट्रेंडिंग था, अब ये यहाँ पे मार्केट ने एक कंसोलिडेशन किया है, तो अगर इस लो के नीचे जाके ट्रेड करने लग गया तो फिर आपको करीब करीब कह सकते हैं कि तेरह एक सौ पचास तक की गिरावट देखने को मिल सकती है और सौ से एक सौ बीस पॉइंट की गिरावट ईजिली आ सकती है। तो आपको आज के लो पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। ऊपर के लिए फ़िलहाल मैं अभी तेज़ी करने में बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं हूँ, क्योंकि तेरह पाँच सौ का एक कह सकते हैं जो साइकोलॉजिकल टारगेट था, जो इसकी बात हम पिछले हफ्ते कर रहे थे, वो ऑलमोस्ट आ चुका है, क्योंकि आज के हाई देखो तेरह हज़ार चार सौ तैंतीस है, चालीस पचास पॉइंट तो ऊपर नीचे वैसी मार्जिन लेके चलना पड़ता है। तो फ़िलहाल मैं अब सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ही ढूंढूंगा मार्केट में, फ़िलहाल ये मैं समझ रहा हूँ। अब मैं देख रहा हूँ कि मार्केट कब गिरना स्टार्ट होगा, वो चीज़ हम देखने की कोशिश करेंगे, क्योंकि बहुत चल चुका है और जो चलने के रीज़न है वो भी मैंने आपको बता दिया है, और अब गिरने के रीज़न जो बन रहे हैं वो इसी टाइप के बनेंगे। अगर हम ग्लोबल मार्केट की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो डाउ फ्यूचर्स की, और अगर हम ग्लोबल मार्केट की बात करें तो देखो डाउ फ्यूचर अभी करीब डेढ़ एक सौ पच्चीस पॉइंट नीचे कामकाज करने कर रहा है। तो अगर कंटिन्यूस बेसिस पे देखे जाए तो यहाँ पे भी देखो एक रेड कैंडल बनी, रेड कैंडल के बाद ये धीरे धीरे नीचे आ रहा है। इंपॉर्टेंट होगा उनतीस हज़ार पाँच सौ का लेवल, उनतीस हज़ार पाँच सौ के नीचे जाता है तो देयर is a chances कि डाउ में यहाँ पे एक से दो परसेंट की गिरावट देखने को मिल सकती है। तो हम देखेंगे यहाँ पे आगे आने वाले दिनों में कैसा रिएक्शन रह सकता है डाउ में। अगर हम ग्लोबल फ्यूचर्स की बात करें और अदर मार्केट्स की तो उनको समझने की कोशिश करते हैं तो देखो यहाँ पे डेक्स आपका लाल निशान में काम कर रहा है, आपका कैक भी फिटसी भी, और ज़्यादातर मार्केट आपको करीब करीब फ्लैट से काम करते हुए दिखाई दे रहे होंगे। अगर हैंगसेंग की बात करें तो ये भी आपका आधा परसेंट नीचे कामकाज कर रहा है। कह सकते हैं कि सेलिंग का सिनेरियो नहीं बना है अभी, लेकिन ऊपर के लेवल पे आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी है, ये चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।